हेलो दोस्तों अगर आप BSNL के broadband customer है या उसके landline service का use करते हैं और आपका पुराना plan होने वाला है expire और उसके आगे आपको नए plan की एक ज़रूरत है जो आपको best benefits दे सके कम charges में तो ऐसे ही दो plan के बारे में मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ आपको तो जुड़े रह आमें किसी भी state में किसी भी circle में use कर सकते हैं ये plan आपको landline के साथ में अलग से benefit देंगे unlimited किसी भी network पे calling का landline correction के साथ में अब broadband के ये दो plan आपको best इसलिए भी साबित हो सकते हैं क्योंकि इसकी validity जो period है वो भी जादा है 6 महीने का है दोनो plans का costing के विसाप से और जो उसमें benefits हैं उसमें कुछ changes किये गए हैं दोनो plan का amount आपको आदा हो एक है 299 रुपए का plan दूसरा है 499 रुपए का plan सबसे पहले बात कर ले थे हैं 299 रुपए के broadband plan के बारे में बेसमें ये 299 रुपए का plan आपको 20 MBPS की speed आपको देगा जो highest speed होगी इसमें वो 20 MBPS की होगी साथ में 60 days की validity के साथ में आपको 50 GB data मिल जाएगा इस plan के अंदर अभी FUP की कोई भी limit नहीं रखी गई है इस जो भी इसमें data आपको मिल रहा है 50 GB का 50 GB data जब खत्म हो जाएगा उसके बाद आपकी speed घट कर 1 MBPS की रह जाएगी उसके बाद भी आप use कर सकते हैं data का लेकिन speed आपकी reduce कर दी जाएगी land 9 service अगर आप use करते हैं तो broadband के इस plan के साथ में आपको unlimited किसी भी network पर calling भी मिल जाएगी यानिकि voice calling facility भी आपको मिल जाएगी अब बात करते हैं दूसरे plan के बारे में जो है 491 रुपे का यानिकि 491 रुपीस का plan broadband का BSNL की तरफ से ये भी आपको हर circle में मिल जा करते हैं इसमें भी आपको 50 Mbps की speed मिलेगी जो highest speed होगी इसमें आपको benefit यह है कि 120 GB data आपको per month मिल जाएगा 66 महीने की इसमें आपको validity मिल जाएगी इसमें FUP की limit जो रखी गई है उसके बाद में जब आपका data खतम हो जाएगा तो आपको M1 Mbps की speed इसमें भी आपको मिलेग बाके facility इसमें भी unlimited calling की है अगर आप connection के साथ में अगर landline service यूज करते है बेसनल की तो आपको unlimited calling भी मिल जाएगी तो इन दोनों plan में से किसी का भी आप use कर सकते हैं दोनों plan best है amount के हिसाब से जो उसका amount है जतने का charge है उसके हिसाब से validity period long है और आपको benefits भी अच्छे मिल रह वो भी आपको अगले आने वाली वीडियो में देखने को मिल जाएंगे तो वीडियो कैसे लिए क्रमेंट्स बहुत मताना बिल्कुम बोलीगे वीडियो को लाइक कीज़े शेयर कीज़े अपने फ्रेंड्स को और जाते है ते कर लिए चलम को सब्सक्राइब अभी भी नही हुआ हुआ है